हेलो गाईज, वेलकम और वेलकम बाक टो माई चानल आज मैं एक और डाइट प्लाइन के साथ आपके सामने आई हूँ तो ये भी एक ऐसा डाइट प्लाइन है जो मैंने अपने वेट लॉस जोनी में फॉलो किया था जब मैं 98 केजीज की थी तो ये डाइट प्लाइन, ओर डाइट प्लाइन है अगर आपने मेरा इस से पहले वाला डाइट प्लाइन नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में देदूंगी आप जरूर चेक आउट कीजे तो ये ओल डे ओड़ डाइट प्लाइन है तो चलिए प्रेकफस्ट पर चलते हैं तो प्रेकफस्ट पर हम एक बहुत ही इंटरेस्टिम चीज खाने वाले है जो कि है ओवरनाइट ओट्स या फिर ओट्मील आप इसका स्क्रेंड शॉट्ट ले सकते है रेसिपी का तो इसके लिए हम rolled oats लेंगे और उसको हम लोग soak करेंगे half and half water और milk में अगर आपको overnight नहीं रखना है या ठंडा नहीं खाना है तो आप इसी quantity में लेकर उसे boil कर सकते हैं boil करने से भी वो बहुत जल्दी soft and mushy बन जाता है एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको सिर्फ rolled oats लेने हैं instant oats नहीं लेने हैं इसमें तो overnight रखने के बाद या boil करने के बाद या इस तरीके से mushy हो जाता है ठीक है अब mushy हो गया है अब इसको flavor देते हैं हम लोग तो flavor के लिए हम इसमें सिर्फ थोड़ा सा honey add करेंगे अगर आपको पसंद नहीं है तो आप skip कर सकते हैं उसके बाद हम इसमें अपने choice of fruit add कर सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी option है लेकिन आपको कोई एक ही fruit add करना है आप बहुत जादा पका हुआ या फिर over ripe fruit add मत कीजेगा ठीक है fruit add करने के बाद हम चाहो तो इसमें nuts भी add कर सकते हो या फिर अपने choice of seeds add कर सकते हो जैसे flax seeds या sunflower seeds etc और इसे enjoy कर सकते हो trust में यह बहुत tasty होता है अब breakfast के बाद हम चलेंगे lunch की तरफ हमारा lunch का वक्त हो गए और lunch में हम लोग खाने वाले है ओट्स की रोटी तो हम ने जो rolled oats लिए हैं उनको हम mixi में पीस के oats का आटा तयार कर लेंगे या फिर आप बाहर से भी oats का आटा पोचेस कर सकते हैं और उसको यूज करके हम दो रोटी बनाएंगे जिसे हम खा सकते हैं लंच में अगर आपको सिर्फ ओट्स के साथ रोटी नहीं बनानी तो आप उसमें थोड़ा सा ज्वार या फिर थोड़ा सा गेहूं का आटा मिक्स करके भी आप रोटी बना सकते हैं बस जिसमें काफी कम या negligible amount of calories होते हैं लिंक में description में दे दूँगी उसमें से आप कोई भी vegetable चूस करके बना सकते हैं और उसको oats की रोटी के साथ खा सकते हैं सबजी के साथ साथ आपको salad भी definitely consume करना है और salad के साथ साथ आपको half bowl curd भी लेना होगा यह आपके probiotic के requirement को पूरा करेग तो यहां पर मैंने slide share किया है आप इसका screenshot ले सकते हैं कि आपको lunch में क्या क्या खाना है अपना lunch enjoy कीजे का oats की रोटी बहुत tasty होती है इसके बाद हम सीधा dinner पे मिलेंगे मैं कोई evening snack नहीं दे रही हूँ लेकिन अगर आपको भूक लगे मन करे तो आप मखाना या फिर half cup tea ले अब dinner की बारी है तो dinner में हम खाने वाले है oats और बेसन का चीला तो हमें oats का आटा लेना है और equal quantity में बेसन भी लेना है बैटर बना के चीला बनाना है आप चाहो तो इसमें vegetables भी use कर सकते हो बस low calorie vegetables use कीजेगा और अगर आप काफी सारे vegetables टाल के चीला बना रहे हैं तो आपको एक चीला खाना है अगर आप प्लेन चीले बना रहे हैं तो आपको दो चीले लेने है और आपको केचप वगएरा के साथ नहीं खाना है या तो आपको चीला प्लेन खाना होगा या फिर आप उसको green chutney के साथ खा सकते हैं उसके साथ साथ आपको butter milk भी लेना है एक ग्लास आ जाद रखेगा कि आपको rolled oats use करना है, low fat cooking करना है और low calorie vegetables use करना है hopefully आज का diet plan भी आपको पसंद आया होगा, जब मैंने ये use किया था तो मुझे बहुत ही जादा amazing results मिले थे hopefully आपको भी इससे amazing results मिलेंगे, जरूर अपने results कमेंट कीजेगा और इस वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा अपने friends and family के साथ जो की healthy lifestyle जीना चाते हैं और जो weight loss करना चाते हैं और मेरे channel को subscribe कीजेगा, मैं इसी तरीके से useful और interesting और weight loss और health से related content लेकर आती रहूंगी thank you for watching